सब्सक्राइब कीजिए एफ इस्टेटी क्लास चैनल को और बेल आइकन पर दबाईए लटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अगर आपको पूरी प्लेश देखने है यानी पीछे वाले सभी परसन अगर आपको देखने है तो मैंने आई बड़ि में प्लेलिश का लिंक दिया है वहां से आपको देख सकते हैं तो चलिए आप सुरूप करते हैं पर्सन नूमर 13 तो आप वीडियो को लाज़कर जरूप देखना रहा हुआ तो देखिए पर्सन नूमर 13 है इसमें हमें जिया गया है चोटा सा पर्सन है पर्सन नूमर 11 कि ABC की एक समलम है यानि ABC की एक समलम चतर पुझे जिसके अंदर AB पुझा और BC पुझा समानतर दी गई है यह AB है और यह BC है दोनों क्या है समानतर दी गई है AC के समानतर एक रेखा AB को X पर और BC को Y पर पर परतिशेर करती है यह AS रेखा है इसके समानतर एक रेखा है जो AB पुझा को X पर और BC पर पर परतिशेर करती है यानि हमें AC के समानतर इस तरह से बुझा इसमें ठीजनी है तो यह हुगे AC, समानतर, X और Y तो यह दोनों क्या है समानतर है इसने लिखा है कि AC के समानतर हैं जो बिंदू, sorry, AB है इसको बिंदू X पर और BC को बिंदू Y पर परतिचेद करती है तो हमने एक X, Y रेका बना दी जो AC के समानतर है उसके बाद में दिया रहा है परतिचेद करती है तो सिर्ध हमें करना है ADX का चेतरपल और ACY यह दो क्रीबूज है इनका चेतरपल हमें बराबर देना है अब ADX कौन सा है देखिए होगा AD और D को हम X से मिला देंगे तो ADX एक क्रीबूज बन जाएगा चलिए मैं इसको यहां से मिला जाता हमें तो अब देखिए यहां पर हमने D को और X को मिला दिया तो एक क्रीबूज बन गया ADX इसका चेतरपल हमें बराबर करना है ACY की अब ACY यहां पर है C और यह है Y तो हम ACY एक क्रीबूज बना देंगे तो इस तरह से A, C, Y एक क्रीबूज बन गया और दूसरा A, D, X इन दो लों का चेतरपल में बराबर करना है और इसमें एक संगेर जागा है कि C को X से मिला यह तो यहां पर है C और यहां पर है X इसको हम क्या करते हैं मिला देते हैं तो चलिए मैं इसको C और X को मिला देता ह तो इस तरह से हमारा यह जित्त है पूरा प्रण हो गया है हमें सित्त करना है कि A, D, X, O, 3 बुजा है और A, C, Y, 3 बुजा है इनका चेतरपल हमें बराबर करना है सबसे पहले हमें D, I, O, में हम लिख लिएते हैं हमें D, I, A, B, C, D, A, K, Sum, L, M, 4 बुजा है समलम चत्रपुज है यह हमें दिया गया है और A, B, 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 C, B, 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 C और यहां पर हमने और किया है एक समांतर रेका किंची A, C के समांतर हमने रेका किंची तो यह है A, C, और इसके समांतर किंची हमने एक्स, Y तो A, C, Sum, Haanthar, X, Y यह भी हमने लिख सकते हैं तो था A, C, Sum, Haanthar, X अगर Y यह हमें दिया गया अब देखें ढुपश्रों यहां पर और किंची करें है कि इसम पर में जो सिdh करना है इस तरह से हम इसको सिद करेंगे, तो सबसे पहले हम यह देखेंगे कि ऐसी कौन से त्रीबुज है, जो A की अधार और A की समानतर रिखाओं के पीछ में इस त्रीबुज देखेंगे हैं, तो A, D, X, A, D, X दो त्रीबुज बना हुआ है, जिसका अधार बरावर करना है, तो A A, D, X दो त्रीबुज है, देखेंगे, यहां पर आधार इसका A, X है, और A भी पूरी क्या है समानतर रिखा, इस तरह से, यहां पर जो इसका D बिल्तु है, वहां पर भी DC है समानतर, यह उपर निचे वाली यह रिखा है, इनके पीछ में A, D, X, यह त्रीबुज बना और आधार देखें, A, D, X का और A, C, X, दोनों त्रीबुज का अधार क्या है, यह A, X इनका आधार है, मैं पर आपको चितर दुबारा बना की बता देता हूँ, तो देखें, हमने दुबारा चितर बना है, इसमें देखें, यह हुए A, D, X, यह त्रीबुज और A, C, X, य तो इन दोनों का चैनल बराबर होगा, तो हम यह थेंनी है, उपपती में, तो देखें, मैंने यह यहां रिग दिया, कि A, D, X, तुरीबुज और A, C, X, इसमानद देखें, बराबर हूँ, यहां पर आधार बराबर होगा, तो चलिए हम लिब देते हैं, यहां पर, एरिया तीरी बूजित एले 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 तो दूसरा पूरे इंगे एक्स एगा वह दूसरा है अब देखे हमने इसका अलेब बना लिए इसमें एक तो गया दोसरा एसी वाइए दोनों का अधार है और यह दोनों लाएए वो समानतर है AC और XY क्या है, समाज तरहे तो इसलिए इन दोनों का चैटरफल भी बराबर होगा तो हम यही लितेंगे तो चलिए बहुते हम यहां पर हम लितेंगे साथ ही area of तीरे कुज़े ACX यह बिया ACX का चैटरफल बराबर होगा तीरे कुज़े ACY यहां को लिक्टेते हैं A, C, Y, और इसको नाम दिया समीकर नमबर हमने दो नाम देगी है अब देखि़े समीकर नमबर एक और दो से समीकर नमबर एक और नोगए चिस पूर्मन है यहां पर देखिए area of a-c-x है और यहां पर भी area of a a-c-x यानि एक साइड बराबर होगी नहीं लिखने कि समीकरन एक होए Rossi यह वालबर यह साइड की बर्यांप एगी तो मैं लिखते तहूं मैं लिख से हूं ए डी एक्स बराबर हुदा एरिया को फे ए सी वाई के तो इस तरह से हम इसको सिर्थ करेंगे कौन साइस में नियम लगाया है अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो इस लाइप और से जरूर कर देना इस चैनल पे आपने हैं तो सब्सक्राइब करना हम इसके नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू